असलाम आलेकम आपरीवन दिस इस अली फ्रों मास्टिक दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं कंपैरेजन आज की इस वीडियो में बिल कॉलिटी कैमरा स्पेसिफिकेशन और स्पीड टेस्ट को करेंगे कौन सा फॉन बैटर है कौन सा फॉन वैल्यू फो मनी है के नहीं आप वीडियो को जरूर देखिएगा आपको अंदाजा हो जाएगा कि इन दोनों में से कौन सा फॉन बाय करना ह ज्यादा बोर नहीं करता चलते हैं वीडियो की तरफ लेट्स चम टू दा वीडियो को के दोस्तों यहां है मेरे पास गालेक्सी ए थर्टी एस चालिस हजार की प्राइस रखी गई है और डिस्काउंट भी कुछ मल जाता है यहां मेरे पास मिल जाता है आपको दूसरे हाथ में शाओमी का मी ए 3 यहां कुछ 37,000 का इन्वाइस टेट मिलता है दोनों ही फोंस में आपको उफलाइं मार्केट में डिसकाउंट मिल जाता है यहां बिल्ट कॉलिटी की बात की जाए तो आपको गैलेक्सी ए 30S प्लास्टिक बिल्ट कॉलिटी में मिलता है यहां पॉली segment laugh, 전ayime location 5 की production मिल जाती है, glass build quality मिलता है, यहां frame भी आपको कुछ aluminum coated chrome coated मिल जाता है, यहां पर आपको कुछ premium फील आती है Xiaomi Mi A3 में, Xiaomi Mi A3 में आपको रियर पर triple camera setup, flash light, Xiaomi की branding मिलती है, Android 1 की branding देखने को मिल जाती है, MX CardyesUS, Xiaomi Mi A3 क Skip Cobra. आता है feel भी कुछ आपको नहीं ज्यादा होती मी A3 का थोड़ा सा weight ज्यादा होगा galaxy A30s से और यहां build quality में clearly difference होगा और अगर यहां display की बात कर ली जाए तो दोनों ही वहां 720p के pixels के साथ आते हैं 6.4 inches का आपको बड़ा display मिल जाता है galaxy A30s में और यहां आपको MI A3 में मिल जाता नहीं की गई कि कौन सा gorilla glass इस्तेमाल किया गया है galaxy A30s में यहां बात होगी display की और यहां बात होगी build quality की इन दोनों ही phones की हम थोड़ा सी speed को compare करते हैं तो सबसे पहले हम बात किरते हैं boot up test की यहां दोनों ही phones के power keys को मैं प्रेस कर चुका हूँ और अगर आप प्रोसेसर की बात की जाए तो आपको exynos 7904 देखने को मिलता है galaxy A30s में 40 nanometer base processor है यहां आपको 1.8 octa co की speed देखने को मिलती है Xiaomi Mi A3 में आपको snapdragon 665 देखने को मिल जाता है 2.0 octa co processor और 11 nanometer base processor है यहां boot up test को Xiaomi Mi A3 पहले complete करता है galaxy A30s जो है वो थोड़ा सा later on हुआ और यहां आपको application loading time भी थोड़ा सा ज्यादा मिलता है galaxy A30s में और मेरे साब से ज्यादा difference नहीं बोलूँगा बट galaxy A30s थोड़ा सा Mi A3 से boot up test में slow नजर आए यहां दोस्तों यहां बात होगी boot up test की अगर fingerprint sensor को check out किया जाए तो दोनों ही phones के rear पर आपको कोई भी fingerprint sensor नहीं मिलता चार जीपी 64GB का variant आता है galaxy A30s भी चार जीपी 64GB Xiaomi Mi A3 भी यहां दोनों फोन के in display fingerprint sensor है तो यहां आपको Mi A3 जल्दी unlock होता हो मिला galaxy A30s थोड़ा सा time ले जाता है as compared to Mi A3 यहां आपको difference देखने को मिल जाएगा यहां दोस्तों कि हम लास्त ट्राइम करते हैं दोनों ही phone की screen को off करके देखते हैं तो यहां आपको difference देखने को मिलेगा Mi A3 थोड़ा सा fast नजर आएगा मुझे यहां थोड़ा सा difference होगा अगर face unlock की बात की जाए तो दोनों ही phone में face unlock भी मिलता है हम face unlock को भी check out कर लेते हैं तो यहां भी MI A3 जो है literally थोड़ा सा difference होगा बट इतना noticeable difference नहीं होगा दोनों ही phone जल्दी unlock कर देते हैं और यहां अगर operating system क की बात की जाए तो MI A3 में आपको Android One operating system मिलता है जो के बेस्ट Android पाइपे दो साल की आपको Android भी मिल जाती है यहां आपको मिल जाता है Samsung का One UI यहां दोसो 1.5 आपको यहां पर version देखने को मिलता है One UI का और जो के बेस्ट है Android पाइप Galaxy A30S में अब यहां optimization की बात कर लेते हैं यहां tabs को में close out करता हूं दोनों ही phones की अगर बात कर लिजा यहां GPU की Xiaomi Mi A3 में आपको Adreno 610 का GPU मिलता है यहां Galaxy A30S में आपको Mali G71 MP2 वाला GPU देखने को मिल जाता है मैंने benchmarks को इसको run out किया हुआ है यहां check out कर लेते हैं तो यहां आपको Geekbench scores में difference नजर आएगा इवन performance में भ यहां हम क्लिक करेंगे dialer पे Galaxy A30 लिटरली थोड़ा सा बहते रहा 1 UI काफी बहते रहा messaging यहां भी आपको कुछ कम ही difference देखने को मिलेगा camera app तो यहां आपको दोनों में सेमी saturation मिली picture को capture करते हैं front camera open करके यहां जो picture capture करने की जो timing है वो कौन सा phone बैटर लेता है तो यहां आपक लिटरली MI A3 थोड़ा सा बैटर लगेगा दोनों फोन से गरीवन एक जैसा काम कर रहे हैं हम बात कर लेते हैं कुछ social media app की तो facebook यहां पर Mi A3 थोड़ा सा आगे रहा और अगर बात की जाए यहां पर YouTube Mi A3 और अगर बात की जाए यहां पर Instagram की यहां Galaxy A30s थोड़ा सा आगे रहा बात कर लेते हैं वाइबर की यहां आपको Mi A3 थोड़ा सा आगे लगा Snapchat Mi A3 बात कर लेते हैं कुछ data sharing app की तो share it को check out करते हैं तो यहां भी Mi A3 जो है वो थोड़ा सा आगे रहा Galaxy A30s से अबात कर लेते हैं कुछ अगली app की यहां हम रन आउट करते हैं कुछ games को कुछ low level की games मतलब कुछ कम MBS लेने वाली game होगी सबसफर और कुछ यहां पर PUBG को भी रंग कर के देखेंगे कौन सा फोन अगरा देता है यहां ग्राफिक्स काफी बैटर दे रहा है एडरीनो का जीप्यू काफी बैटर नदर आ रहा है एस कम्पेर टू माली जीप्यू काफी पीके पीके कलर कार्टोनिश लुक देखने को मिल रही है तो यहां सावे सर्फर में A30S जो है वह आगे नदर आया हमें MI A3 से अब आद कर ले हम लोग यहां पर स्मैश इट की दोनों ही फोन्स एक साथ अप्टिमाइज करते हैं इस अप्लिकेशन को बात करें पिन आउट की सेम टाइम अब आद कर लेते हैं टैंपल न्टू की यहां आपको कलर्स का जो है वह क्लिरी डिफरेंस रहा है लेकिन वन यूई काफी आप्टिमाइज नजर आ रहा है अब आज कर लेते हैं अपने प्लेस्टोर की कहां सा फून पहले प्लेस्टोर को अपन करता है तो यहां भी वन यूई काफी आप्टिमाइज नजर आ रहा है अभी अब वोड़ा सा टाइम ले रहा है अब आपकर लें अपनी आखरी यह जिए दोस्तों पब जी को जैसे आप जब जानते हैं मैं रण करता हूं तो पब जी पे करते हैं कलिक और देखते हैं यह है कि यहां पर कौन सा फोन जो है वो पब जी को आप्टेमाइज करता है पहले तो यह यहां हम इन दोनों ही फॉन्स को सामने ले आते हैं तो यहां दोनों ही फॉन्स में आपको कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा लेकिन गैलक्सी ए 30S ने पबजी को लूड किया है पहले और यहां हम कुछ ग्राफिक्स और कलर्स की भी बात कर लेते हैं कि कौन सा फून ब कहतर नहीं मिल रही में फिर भी कलर्स कुछ वाइबरेंट नदर आ रहे हैं यहां अगर ग्राफिक्स ही बात कर ली जाए तो आपको मिलता है बाकि आपको कोई भी आप्शन देखने को नहीं मिलता यहां पर मीडियम के साथ बैलेंस पर खेल सकते हैं गैलक्सी ए 30 में आप ह यहां दोस्तों यहां पबजी लवर के लिए थोड़ी सी बड़ी स्क्रीन होगी गैलक्सी ए 30S की एक्सपीरियंस थोड़ा बैटर होगा बट कलर सेचुरेशन आपको मिलेगी अब यह था स्पीड टेस्ट हम थोड़ा सा रैम मेनेजमेंट की अगर बात कर लें कि हमें फॉ तक हमें अंदाजा हो जाए कि रैम मेनेजमेंट यहां कौन से फॉन में बैटर मिलती है तो हमने सर्वे सर्फर को चलते वे चोड़ा था तो यहां सर्वे सर्फर को एमाई ए 3 जो है वो दुबारा लोड़ कर रहा है और गैलक्सी ए 30S में आपको वहीं से मिल रही है वन जो है वो रैम मेनेजमेंट पर काफी काम करता है अब हम एक और अप्रिकेशन को चेकाउट कर लेते हैं जैसा कि हमने शेयरूट को ओपन किया था अब शेयरिट हमें गैलक्सी ए 30S में वहीं से मिल रहा है अगर मी ए 3 में चेकाउट किया जाए इसको तो हम इसको भी यहां दोस्तों यह तो स्पीड कंपेरजन हो गया आपके सामने रैम मेनेजमेंट आपके सामने है अगर बैटरी की बात की जाए तो दोनों ही फॉन आपको 4000 फेंच की बैटरी में मिलते हैं आपको फास चार्जिंग के ऑप्शन दोनों ही फॉन में मिल जाती है बद यहां आपको अन्बॉक्स करते ही 15W का अडप्टेव फास चारजर आपको गैलक्सी एठीट ऐस में मिलता है लेकिन मी ए3 में आपको अन्बॉक्स करते है चार्जर 10W का मिलता है आपको फास साजिंग अलक्स से लेना पड़ता है राकि अगर कैमरा बात की जाए तो यहां भी में मिलता था एम आपको फृंट पर मिल जाता है 32 में जाता है अपर्चर 1.7 कर रखा गया है और यहां जो 48 में जिमिलता है इसमें आपको अपर्चर देखने को मिल जाता है 1.8 का और यहां इस इस चैबलाइसन भी मिल जाती है मैं यहां फोरके वीडियो कि सकते हैं सोनी IMX586 का सेंसर इस्तेमाल किया गया है मी A3 में यहां सैमसंग का अपना ही सेंसर इस्तेमाल किया गया है ओके जी दोस्तों यह था कमपैरेजन शाओमी मी A3 का गालेक्सी A30S के साथ अब Android One प्रोग्राम अगर किसी ने यूस किया हो काफी स्मूथ है यहां ब्लॉट वेर्स भी आपको बहुत कम देखने को मिलते हैं इवन काफी स्मूथ एक्सपीरियंस होता है और दो साल की अपडेट भी देखने को मिल जाती है लेकिन 1.5 जो के One UI का नया वर्जन है काफी आप्टिमाइज नजर आया रैम मेनेजमेंट में मुझे यहां पर Mi A3 से ज्यादा बहतर मिला Galaxy A30S और अगर डिस्प्ले की साचुरेशन की बात की जाए तो Galaxy A30S में काटूनिश लुक यहां यार सिरियसली वड़े अफसोस से मुझे यह कहना पढ़ रहा है कि सैमसंग ने जो कलर रखे हैं वो ओपो वाले रखे हैं यहां पर कहीं भी यह अमोलेट डिस्प्ले और दीध वाले यहां ती यहां पर स्क्रीन साइज भी कुछ मुझे राम मीनेजमेंट का थोड़ा सा इशू रहे गा उसको भीर राउट करूंगा अगर आप को बसे sudah को लिवे कर सकते हैं अगरैं अगर आप सैमसंग के लेकिन है color saturation भी मुझे Mi A3 में PUBG की ज्यादा अच्छी मिली बट यहां पर graphics जो हैं वो मुझे medium के साथ खेलने पड़ते हैं आप PUBG किस graphics पर खेलते हैं यह भी comment section में जूरू शेयर कीज़ेगा gaming phone दोनों ही नहीं हैं इनसे अच्छे phone इस range में मिल जाते हैं पर अगर इन दोनों phones को compare किया जाए तो तकरीवन एक जैसी performance आपको मिल जाएगी यहां दोस्तों उमीद है आपको video मेरी पसंद आई होगी नया style पसंद आई होगा बैठने वाला अगली वीडियो तक मुझे इज से पाकिसान पाइंदाबाद अला हाफिज